Students, welcome to my class. Students, आज का हमारा चैप्टर है chapter number one introduction to biology और टॉपिक है organ and organ system level. आज की क्लास में हम सिर्फ Organ Level के बारे में बात करेंगे, Organ System के बारे में हम बात इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास में करेंगे। चलें जी स्टार्ट करते हैं आज का topic. In higher multicellular organisms, more than one type of tissue having related functions are organized together and make a unit called organ. आला दर्जा के मल्टीसेलुलर जानदारों में एक से ज़्यादा इकसाम के टिश्यूज़ जिनके अफ़आल एक दूसरे से वाबस्ता हों आपस में मिलकर एक ऑर्गन बनाते हैं। यानी कि आला दर्जा के जो मल्टीसेलुलर जानदार हैं, ऐसे जानदार जो एक से ज़्यादा सेल्स से मिलकर बने हैं, उनमें एक से ज़्यादा इकसाम के टिश्यूज़ जिनके अफ़आल एक दूसरे से वाबस्ता हों, मिलते जुलते हों, वो मिलकर एक यूनिट बनाते हैं और उस यूनिट को हम कहते हैं organ. Different tissues of an organ perform their specific functions and these functions collectively become the function of that organ. एक ऑर्गन के मुख्तलिफ टिश्यूज़ अपना अपना मखसूस काम करते हैं और ये तमाम काम मिलकर ऑर्गन का फेल बन जाता है। तो स्टूडेंट्स, हमने डेफिनेशन की है ऑर्गन की कि जो आला दर्जा के मल्टीसेलुलर जानदार हैं उनमें एक से ज़्यादा इकसाम के टिश्यूज़ आपस में मिलते हैं। ऐसे टिश्यूज़ मिलते हैं जिनके अफ़आल एक दूसरे से वाबस्ता हों और मिलकर एक यूनिट बनाते हैं, उस यूनिट को हम कहते हैं ऑर्गन। एक ऑर्गन में हर टिश्यू अपना अपना मखसूस काम करता है और ये तमाम काम मिलकर उस ऑर्गन का मजमूई फ़ेल बन जाता है। अब हम ऑर्गन से रिलेटेड एक एग्जाम्पल की बात करते हैं। For example, stomach is an organ specialized for the digestion of proteins and for storing food. मिसाल के तौर पर मैदा एक ऐसा ऑर्गन है जो प्रोटीन्स की डाइजेशन और खुराक को ज़ख़ीरा करने के लिए मखसूस है। Two major types of tissues are present in its structure. इसकी साख्त में टिश्यूज़ की दो बड़ी इकसाम मौजूद हैं। कौन-कौन से टिश्यूज़ हैं? एपिथेलियल टिश्यू या इसे हम ग्लैंडुलर टिश्यू भी कहते हैं। इसका फंक्शन क्या है? Secretes gastric juice for the digestion of proteins. Epithelial tissue या ग्लैंडुलर टिश्यू भी इसे कहा जाता है, प्रोटीन्स की डाइजेशन के लिए गैस्ट्रिक जूस खारिज करता है। यानी कि एपिथेलियल टिश्यू का काम यह है कि ये प्रोटीन्स को डाइजेस्ट करने के लिए गैस्ट्रिक जूस खारिज करता है। गैस्ट्रिक जूस में चूँकि एंजाइम मौजूद होता है पेप्सिनोजन, और इसी तरह हाइड्रोक्लोरिक एसिड मौजूद होता है, जिसकी वजह से प्रोटीन्स की डाइजेशन होती है।
दूसरा जो टिश्यू मौजूद है स्टोमिक में वो है muscular tissue. Muscular tissue perform contractions of stomach walls for grinding of food and moving food to the posterior end. Muscular tissue से मैदे की दीवारें सुकड़ती हैं जिससे खुराक पिस जाती है और मैदे के पिछले किनारे की तरफ हरकत करती है। तो स्टूडेंट्स, हमने बात की कि मैदे के अंदर दो तरह के टिश्यूज़ मौजूद हैं। इन दोनों टिश्यूज़ का काम आपस में मिलता जुलता है, रिलेटेड है। कैसे कि एपिथेलियल टिश्यू गैस्ट्रिक जूस खारिज करता है जिससे प्रोटीन्स की डाइजेशन होती है, और इसी तरह मस्कुलर टिश्यू की वजह से मैदे की दीवारें सुकड़ती हैं जिससे खुराक पिस जाती है और मैदे के पिछले किनारे की तरफ हरकत करती है। तो इन दोनों टिश्यूज़ का जो फंक्शन है वो डाइजेशन से रिलेटेड है। इस वजह से ये दोनों टिश्यूज़ आपस में मिलते हैं और मिलकर एक यूनिट बना देते हैं। उस यूनिट को हम कहते हैं ऑर्गन। तो यहाँ पे जो ऑर्गन बन रहा है वो है stomach. So two tissues perform their specific functions which collectively become the function of stomach. बस ये दोनों टिश्यूज अपना अपना मखसूस काम करते हैं और दोनों का मजमूई काम मैदे का फेल बन जाता है। तो स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हमने Organ Level के बारे में बात की है कि जो आला दर्जा के मल्टीसेलुलर जानदार हैं उनमें एक से ज़्यादा इकसाम के टिश्यूज़ जिनके अफ़आल एक दूसरे से वाबस्ता हों, मिलते जुलते हों, मिलकर एक ऑर्गन बनाते हैं। एक ऑर्गन के टिश्यूज़ अपना अपना मखसूस काम करते हैं और ये तमाम काम मिलकर उस ऑर्गन का फेल बन जाता है। मिसाल के तौर पर स्टोमिक एक ऐसा ऑर्गन है जो प्रोटीन्स की डाइजेशन और खुराक को ज़ख़ीरा करने के लिए मखसूस है। स्टोमिक के अंदर दो तरह के टिश्यूज़ मौजूद हैं, यानी एपिथेलियल टिश्यू और मस्कुलर टिश्यू। एपिथेलियल टिश्यू को हम ग्लैंडुलर टिश्यू भी कहते हैं और इसका काम है कि ये प्रोटीन्स की डाइजेशन के लिए गैस्ट्रिक जूस खारिज करता है। और इसी तरह मस्कुलर टिश्यू से मैदे की दीवारें सुकड़ती हैं जिससे खुराक पिस जाती है और मैदे के पिछले किनारे की तरफ हरकत करती है। बस इन दोनों टिश्यूज़ का जो फंक्शन है वो डाइजेशन से रिलेटेड है। इस वजह से ये दोनों टिश्यूज़ आपस में मिलते हैं और एक यूनिट बना देते हैं। उस यूनिट को हम कहेंगे स्टोमिक। आज के टॉपिक से related questions. Define organ, organ की तारीफ करें तो इसमें आप बताएंगे कि आला दर्जा के जो मल्टीसेलुलर जानदार हैं उनमें एक से ज़्यादा इकसाम के टिश्यूज़ जिनके अफ़आल एक दूसरे से वाबस्ता हों, रिलेटेड हों, आपस में मिलते हैं और मिलकर एक ऑर्गन बनाते हैं। एक ऑर्गन के मुख्तलिफ टिश्यूज़ अपना अपना मखसूस काम करते हैं और वो तमाम काम मिलकर ऑर्गन का काम बन जाता है। What is the function of glandular tissue in stomach? Stomach में ग्लैंडुलर टिश्यू का क्या फेल है? तो ग्लैंडुलर टिश्यू प्रोटीन्स की डाइजेशन के लिए गैस्ट्रिक जूस खारिज करता है।
आपकी बुक जहाँ से आपने इस टॉपिक को प्रिपेयर करना है। तो स्टूडेंट्स, आज हमने सिर्फ Organ Level के बारे में बात की है, Organ System के बारे में बात हम नेक्स्ट क्लास में करेंगे। Thank you students.